बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे मॉडल पेपर क्लास 9 का। मॉडल पेपर में शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस में क्वेश्चन 2 ये गिवन है कि if complex number 1 is equal to 2 minus 5 iota and complex number 2 is equal to 2 plus 3 iota, और फिर हमें ये वेरीफाई करना है। इसमें एक गिवन है लेफ़्ट हैंड साइड और एक गिवन है राइट हैंड साइड। तो हमने पहले ली लेफ़्ट हैंड साइड। यहाँ पर हमें इसको फाइंड आउट करना है तो क्वेश्चन मार्क लिखा और फिर हमने ये काम करना है कि सबसे पहले z1 upon z2, यहाँ पर हमें गिवन है 2 माइनस 5 आयोटा, हम लिख देंगे और डिवाइडेड बाय यहाँ पे गिवन है 2 प्लस 3 आयोटा, तो यहाँ नीचे लिख देंगे 2 प्लस 3 आयोटा। अब हमने इसका कॉन्जुगेट ले लेना है, यानी कि अब हमें यहाँ पर बार गिवन है यानी कॉन्जुगेट, तो हमने लिखा z1 upon z2 और फिर हमने इस पर साइन लगा दिया, ये is equal to. अब यहाँ कॉन्जुगेट जब लेते हैं तो हम यहाँ पे इमेजनरी पार्ट का साइन चेंज करते हैं, तो -5 था हमने लिख दिया +5 और नीचे +5 था तो हमने लिख दिया -5। तो ये हमारा लेफ़्ट हैंड साइड सॉल्व हो गई। अब हमने लिखा टेकिंग राइट हैंड साइड। जब हमने राइट हैंड साइड ली तो राइट हैंड साइड पर यहाँ हमें गिवन है z1 की वैल्यू 2 माइनस 5 आयोटा और इसी तरह z2 की वैल्यू गिवन है आपको 2 प्लस 3 आयोटा। तो z1 का कॉन्जुगेट आ गया, माइनस के साइन को चेंज किया प्लस में। यहाँ पे है z2 2 plus 3 iota, तो यहाँ पर जब z2 का कॉन्जुगेट होगा तो यहाँ -3 आयोटा हो जाएगा। यानी अब हमने दोनों के कॉन्जुगेट्स ले लिए हैं सेपरेटली। अब हमने इसको अपॉन में लिख देना है, यानी z1 conjugate है 2 प्लस 5 आयोटा और z2 का कॉन्जुगेट है 2 माइनस 3 आयोटा। तो अब नोटिस करें कि लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों सेम हो चुके हैं। यहाँ पर हम लिख देंगे left hand side is equal to right hand side और ये हमारा क्वेश्चन कम्प्लीटली सॉल्व हो गया है। क्वेश्चन नंबर 2 हमने कर लिया है। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 3 में आपको लोगैरिथम गिवन है। लोगैरिथम में find the value of by using logarithm. यहाँ पर ये आपको 99.87 divided by 8.369 multiply by 0.785 given है। तो हम सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम सपोज़ कर लेंगे इसको हम कोई भी नंबर कोई भी नेम दे देंगे, या तो x variable, यहाँ पे लिखा x is equal to 99.87 divided by, और हमने यहाँ पे कॉपी कर दिया क्वेश्चन को। तो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में आपने अप्लाई कर देना है लॉग ऑन बोथ साइड्स। जब आपने दोनों साइड्स पर लॉग अप्लाई करना है तो यहाँ पर लिख देंगे आप log x is equal to और फिर log, और फिर आपने यही पूरा क्वेश्चन यहाँ पर अगेन कॉपी कर देना है। यानी अब हमने इस क्वेश्चन पे बोथ साइड्स पे लॉग अप्लाई कर दिया है और लॉग अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर फार्मूलाज अप्लाई हो जाते हैं। अब यहाँ पर लेफ़्ट हैंड साइड पे तो लॉग x ही रहेगा, लेकिन राइट हैंड साइड पर हमें फार्मूला अप्लाई करना होगा। तो फार्मूलाज जो हैं यहाँ पर मैं लिख रही हूँ, यानी अगर आपके पास टू नंबर्स हैं और मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो हम उसको जब एक्सपेंड करते हैं तो प्लस के साइन के साथ यानी log a plus log b लिख देते हैं। और अगर हमारे पास log a upon b है तो फिर log a minus log b लिख देते हैं अगर अपॉन में हो। और अगर यहाँ पे log है और a है उस पर पावर b है तो हम b को स्टार्ट में ले आते हैं और फिर log a लिख देते हैं। तो ये तीन लोगैरिथम की लॉज हैं जो हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर हमें log given है और फिर 99.87 और फिर डिवाइड है, यानी सेकेंड लॉ log की लॉ ऑफ डिवीजन अप्लाई हो रहा है। तो हमने log x लिखा, फिर हमने लिखा log 99.87, फिर इसके बाद हमने साइन लगाया क्योंकि डिवाइड है तो माइनस का, और फिर हमने एक बिग ब्रैकेट बना के उसमें लिख दिया log और इसके अंदर 8.369। अब नीचे आप देखें तो मल्टीप्लाई है तो प्लस का हमने अप्लाई किया, यानी प्लस का साइन और log 0.785, यानी फर्स्ट लॉ एक ही पार्ट में हमने सेकंड लॉ भी और फर्स्ट लॉ भी अप्लाई की। फिर हमने लिखा 99.87, फिर हमने लिखा माइनस, फिर लिखा log 8.369, फिर माइनस प्लस माइनस, तो यहाँ आ जाएगा log 0.785। अब यहाँ पर हमने इसका करेक्टरिस्टिक और मेंटीसा भी फाइंड आउट करना है, यानी पहले हमें log 99.87 को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे करेक्टरिस्टिक है इसकी +1, तो हम यहाँ पर लिखेंगे 1 प्लस। अब हम log के टेबल में 99 को 8 में चेक करेंगे, तो आपकी बुक में यहाँ 99 को जब हम 8 में चेक करेंगे तो लोगैरिथम, आपने लोगैरिथम टेबल की बुक लेनी है, पेज लेना है, एंटी लॉग में नहीं देखना। फिर इसके बाद आपने यहाँ पर इसको चेक करना है कि आपका आंसर क्या आ रहा है। तो यहाँ पर आपके सामने रिज़ल्ट आ रहा है 9991। फिर उसके बाद मीन डिफरेंस में भी हमें इसे चेक करना है। मीन डिफरेंस में 7 में देखना है आपको, 99 को 8 में देखा, अब हमने मीन डिफरेंस में 7 में देखना है। ये मीन डिफरेंस के कॉलम्स हैं, तो इसमें हमने जब 7 में देखा तो यहाँ पे रिज़ल्ट आ रहा है आपके सामने 3। तो हमने 3 इसको प्लस किया तो ये हो गया 9994। तो हम यहाँ पर लिख देंगे ये मेंटीसा है, यानी 0.9994।
तो ये पार्ट सॉल्व हो गया। फिर माइनस का साइन अब हमने लिखा 8 पॉइंट है तो 0 करेक्टरिस्टिक है, यानी 1 नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद अगर डेसिमल हो तो। अब हमें यहाँ पर 83 को 6 में देखना है, तो 6 में यहाँ पर है 9222। उसके बाद हमें 9 में देखना है, मीन डिफरेंस 9 में गिवन है 5, तो हमने यहाँ पर 5 को प्लस कर देना है 9222 में। जब 5 को प्लस किया तो रिज़ल्ट आ जाएगा 9227। तो यहाँ पर हम लिख देंगे 0.9227। फिर इसके बाद हमने नेक्स्ट फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पर करेक्टरिस्टिक -1 है क्योंकि 7 से पहले पॉइंट है, तो -1 फिर प्लस। अब 78 को 5 में हम चेक करेंगे बुक में। जब हमने 78 को लॉग फाइंड आउट करने के लिए 78 को हमने 5 में देखा तो यहाँ पर 0 1 2 3 4 5 यानी 8949 लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे 0.8949। अब हमने नेक्स्ट स्टेप में ये काम करना है कि यहाँ पर हमने इसको सिंप्लीफाई करना है, तो हम लिखेंगे log x is equal to, अब 1 में प्लस किया 0.9994, तो ये हो जाएगा 1.9994। तो हम यहाँ पे लिख देंगे 1.9994, फिर माइनस का साइन। इसके बाद यहाँ पे जब 0 में हमने 0.9227 को प्लस किया तो यहाँ पे रिज़ल्ट आ जाएगा 0.9227, फिर माइनस का साइन, फिर उसके बाद अंदर यहाँ -1 है और प्लस 0.8949, यानी कि यहाँ पे ये सबट्रैक्ट हो जाएगा, तो -1 प्लस 0.8949, ये सॉल्व करने के बाद यहाँ आंसर आ जाएगा -0.1051। अब आपने नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे लिखा log x is equal to 1.9994, फिर माइनस 0.9227, फिर माइनस माइनस प्लस 0.1051। अब आपने इसको कैलकुलेट कर लेना है। जब अब हमने यहाँ पर इसको कैलकुलेट करना है तो 1.9994 फिर माइनस 0.9227 फिर प्लस 0.1051। जब आपने ये किया तो फिर आपके पास फाइनल आंसर आ गया 1.1818। तो यहाँ पे log x की वैल्यू आ गई है 1.1818। अब आपने फाइंड करना है इसका एंटी लॉग, क्योंकि यहाँ पे log x है और हमें x find out करना है, तो x is equal to log shift होगा दूसरी साइड तो हो जाएगा एंटी लॉग, और फिर हम लिख देंगे ब्रैकेट में 1.1818। अब आपने यहाँ पर एंटी लॉग लेना है तो 0.18 को 1 में देखना है। फिर आपने 0.18 को 1 में चेक किया तो यहाँ लिखा है 1517, और फिर आपने इसके मीन डिफरेंस में भी चेक करना है 1517। फिर उसके बाद आपने जब मीन डिफरेंस में देखा तो 0.18 को मीन डिफरेंस में यहाँ चेक किया तो मीन डिफरेंस में यहाँ पर आंसर लिखा हुआ है आपके सामने 3। तो आपने यहाँ 3 को प्लस कर देना है तो ये रिज़ल्ट हो जाएगा 10, फिर 2, फिर 5, फिर 1, यानी 1520। तो आप यहाँ पर x की वैल्यू फाइंड आउट कर चुके हैं, आपके पास आंसर आ गया है 1520। लेकिन आपको यहाँ करेक्टरिस्टिक 1 गिवन थी तो यहाँ पर हमें डेसिमल लगाना होगा, तो हम यहाँ 5 के बाद लगा देंगे। So this our final answer. ये हमने क्वेश्चन लॉगरिथम का कम्प्लीटली सॉल्व कर लिया है। अब हम करेंगे part next question number 4, find the value of a square plus b square plus c square. और यहाँ पे गिवन है हमें a plus b plus c यानी इक्वल टू 1/3 और a b plus b c plus c a is equal to -2/9। So यहाँ पर हमें रिक्वायर्ड है a square plus b square plus c square. हमने यहाँ पर सॉल्यूशन स्टार्ट करना है तो हमने यहाँ पे जो चीज़ हमें गिवन है वो यूज़ करनी है। हमने लिखा यहाँ पर a plus b plus c is equal to 1/3। जब हमने ये लिख लिया, इसके बाद यहाँ पर हमें क्योंकि स्क्वायर रिक्वायर्ड है तो हम यहाँ पर दोनों साइड्स पर हमने स्क्वायर यूज़ करना है, स्क्वायर लगाना है। Taking square on both sides, both sides पे हमने यहाँ पे इसको स्क्वायर कर देना है। तो स्क्वायरिंग करने के बाद ये बन जाएगा a plus b plus c पे whole square is equal to 1/3 और होल पर स्क्वायर। अब यहाँ पर ये फॉर्मूला बन गया है a plus b plus c पे होल स्क्वायर। आपकी बुक में यहाँ गिवन है, ये स्क्वायर होगा तो इसको एक्सपेंड करके हम लिख देते हैं a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ac। तो यहाँ पर हम इस फॉर्मूले को कॉपी कर देंगे, अप्लाई फॉर्मूला। हमने यहाँ फॉर्मूला अप्लाई किया और यहाँ पर जो फॉर्मूला अभी आपको मैंने दिखाया है वो फॉर्मूला हम यहाँ पर कॉपी कर देंगे। फिर इसके बाद हम यहाँ पर हमें is equal to 1, 3 का स्क्वायर 9। अब यहाँ नेक्स्ट स्टेप में हमें a square plus b square plus c square, ये तो हमें रिक्वायर्ड है। और इसके बाद हम अगर चेक करें तो 2 कॉमन है तो हम यहाँ पे प्लस 2 कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में आ जाएगा a b plus b c plus c a bracket close is equal to 1/9। अब यहाँ पर हम लिख देंगे a square plus b square plus c square फिर प्लस 2 और यहाँ पर इसकी वैल्यू हमें क्वेश्चन में ही गिवन है -2/9 is equal to 1/9।
अब हम इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। A square plus b square plus c square is equal to plus minus minus 2 2 ज़ा 4, 4 upon 9 is equal to 1 upon 9। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि -4 अपॉन 9 है, तो हम इसको शिफ्ट करेंगे इक्वल्स टू के बाद, तो हमारे पास यहाँ वैल्यू आ जाएगी square plus b square plus c square की। माइनस में है तो हमने शिफ्ट किया, प्लस में हो गई, ये हो गया 4 अपॉन 9। अब डिनोमिनेटर दोनों में हमें 9 नज़र आ रहा है, तो हमने यहाँ पे नीचे लाइन लगाई, लिखा 9 और यहाँ ऊपर 1, फिर प्लस, फिर 4, यानी 1 में 4 प्लस किया तो बन गया 5 upon 9। So this is our answer, यानी a square plus b square plus c square की वैल्यू है 5 अपॉन 9। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 4 था मॉडल पेपर का, कंप्लीट सॉल्व हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है question 5, find the factors by using factor theorem. यहाँ पर आपको फैक्टर थ्योरम अप्लाई करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे नोटिस करें अगर, तो लास्ट में जो कांस्टेंट है 2, उसके फैक्टर्स होते हैं, the factors of 2 are plus minus 1 and plus minus 2। अब हमने if x minus 1 is a factor of polynomial expression of x, ये जो ऊपर आपको एक्सप्रेशन गिवन है इसमें अगर हमने फर्स्ट फैक्टर लिया x minus 1, then x की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे प्लस 1। तो हम यहाँ पर इस एक्सप्रेशन में जो आपको क्वेश्चन में गिवन है x की प्लेस पर पुट करेंगे 1 और इसको सॉल्व करेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे x की प्लेस पर 1 is equal to 6, फिर 1 का क्यूब, फिर प्लस, फिर 7, फिर 1 का स्क्वायर, फिर माइनस, फिर ब्रैकेट में 1, फिर माइनस 2। तो ये हो जाएगा 6 प्लस, क्योंकि 7 है फिर उसका 1 पे स्क्वायर है तो 1 ही हो जाता है, फिर माइनस 1 एंड माइनस 2, तो सॉल्व होकर ये हो गया 13, फिर माइनस 3, यानी रिज़ल्ट आ जाएगा यहाँ पे 10। सो यहाँ पर 0 क्योंकि नहीं आ रहा, is not equal to 0, so हम ये कह देंगे कि x minus 1 is not a factor of polynomial expression. ये रिज़ल्ट में हम आगे लाइन लिख देते हैं, x minus 1 is not factor of polynomial expression. So अब हम ये काम करेंगे, x minus 1 ले चुके हैं, अब हम ले लेंगे x plus 1 is a factor of polynomial expression और हम चेक करेंगे कि ये फैक्टर है इस एक्सप्रेशन का कि नहीं है। अगर तो यहाँ पे आंसर 0 आ जाता है तो फिर ये फैक्टर होगा। तो यहाँ पर x plus 1 है तो x की वैल्यू माइनस 1 हम पुट करेंगे। यहाँ पे लिखा हमने इस एक्सप्रेशन में जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ माइनस 1 लिख दिया और फिर हमने इसको कैलकुलेट कर लेना है। तो ये आ जाएगा 6, ब्रैकेट में माइनस 1 है तो फिर माइनस 6 हो गया, फिर प्लस 7, फिर minus minus plus 1 and then minus 2। तो 7 में से 6 माइनस किए फिर +1 -2 सॉल्व किया तो +2 -2 आ जाएगा और इक्वल टू 0, यानी कि जब हमारा आंसर 0 आ गया है तो hence x plus 1 is a factor of polynomial expression of x। So this is our first factor x plus 1। अब हमारे पास x plus 1 क्योंकि फर्स्ट फैक्टर है तो हम यहाँ पर सिंथेटिक divisionmethod अप्लाई करेंगे और इसको फैक्टर्स को मज़ीद मालूम करेंगे। तो यहाँ पर देखें अगर तो इक्वेशन हमें गिवन थी 6x³ plus 7x² minus x and minus 2। तो यहाँ पर हम सारे वेरिएबल्स नहीं लिखेंगे लेकिन कोफिशिएंट्स 6 लिखा, फिर हमने यहाँ लिखा 7, फिर लिखा -1 और फिर लिखा यहाँ -2। अब क्योंकि x plus 1 factor है तो x की वैल्यू हो जाएगी -1 और इसको हम यहाँ यूज़ करेंगे, हम लिखेंगे -1 और फिर यहाँ पर हमने इसको सॉल्व करना है तो 6 को एज it is copy कर देंगे नीचे और फिर 6 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो -6, फिर 7 में से 6 सब्ट्रैक्ट किया तो 1 आ जाएगा, -1 multiply 1 -1, -1 and -1 -2, -1 multiply by 2 तो +2 आ जाएगा और इन the end answer 0, यानी -2 plus 2 equal to 0। सो यहाँ पर हम लिख देंगे 6x² यानी फिर प्लस एक्स फिर -2 equal to 0। X cube था फर्स्ट एक्सप्रेशन, लेकिन जब सॉल्व होता है तो यहाँ पे 6x² से 1 लेस कर देते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो अब यहाँ पे 6 को 2 से मल्टीप्लाई किया तो रिजल्ट आया 12 और फिर 2 6 12, 2 3 6 एंड 3 1 3 आपने फैक्टर्स बना लिए। तो यहाँ पर middletermbreak करी तो हमने यहाँ रिज़ल्ट आ जाएगा, सॉल्व करें तो प्लस एक्स आना चाहिए और मल्टीप्लाई करें तो 12। तो यहाँ अगर हम लिखते हैं प्लस 4x minus 3x तो 4 में से 3 माइनस किया तो x आ जाएगा और 4 3 12। फिर 2x common लिया तो यहाँ आ जाएगा 3x plus 2, फिर यहाँ पे -1 कॉमन लिया तो ब्रैकेट में आ जाएगा 3x plus 2, क्योंकि minus plus minus equal to 0। अब यहाँ लिखा 3x plus 2 first bracket में और फिर लिख दिया हमने 2x minus 1 second bracket में is equal to 0। सो यहाँ पर आपके पास फैक्टर्स आ गए हैं। फर्स्ट फैक्टर था x plus 1, second factor 3x plus 2 जो अभी हमने सॉल्व किया है, और थर्ड फैक्टर यहाँ पे 2x minus 1। सो ये हमारा कंप्लीट क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। Thank you for watching.